हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे patta gobhi ki sabji और वो भी बिना टमाटर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आधा कटोरी पानी मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है, गैस को मैंने ऑन कर दिया है। अब यहाँ पे आधा patta gobhi को मैंने स्लाइस मतलब पतले पतले स्लाइस में काट करके धो लिया है और धोने के बाद उसे भी हम लोग यहाँ पे डाल देंगे। दो आलू मैं यूज़ कर रही हूँ। देखिए, एक आलू को मैंने आठ टुकड़े किए हैं, वो भी हम लोग यहाँ पे patta gobhi के साथ ही डाल देंगे। सारे patta gobhi और आलू को मैंने डाल दिया है। अब वन टीस्पून जो है हम लोग यहाँ पे नमक डाल देंगे और डाल करके इसे ढक्कन लगा के हम लोग एक सीटी हाई फ्लेम में लगा देंगे। अब यहाँ पे एक पैन को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। वन टेबल स्पून जो है हम लोग सरसों का तेल गर्म करेंगे। तेल जो है अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब इसमें एक तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च डाल देते हैं। मेरे पास जीरा नहीं था फ्रेंड्स, आपके पास जीरा हो तो ज़रूर डाल दे। फ़ौरन में अदरक लहसुन जो मैंने ग्रेट करके रखा था वो यहाँ पे डाल देंगे। डाल करके थोड़ा सा हिला लिया है मैंने और एक प्याज जो स्लाइस कटे हुए हैं पतले पतले स्लाइस में मैंने काट लिए हैं, उसे भी यहाँ पे डालेंगे और डाल करके इसे कुछ देर तक भूनेंगे। प्याज को हम लोगों को ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा जस्ट सॉफ्ट होने तक ही हम लोगों को भूनना है। प्याज जो है हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब एक कैप्सिकम को मैंने यहाँ पे डाल दिया है, वो भी मैंने स्लाइस में ही काटा है, मतलब जैसे प्याज को काटा है कैप्सिकम को भी हम लोग सेम उसी शेप में काटेंगे और काट के यहाँ पे डाल देंगे। दोनों को अच्छी तरीके से भूनने के बाद यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून जो है धनिया पाउडर यूज़ किया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने काश्मीरी रेड चिली पाउडर और हाफ टी स्पून ही मैंने जीरा का पाउडर भी यूज़ किया है। सभी मसालों को बिना पानी के हम लोग स्लो फ्लेम में कुछ देर तक, मतलब एक से दो मिनट तक भून लेंगे। बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है मसालों से। अब उसे हम लोग अलग रख देंगे। देखिए प्रेशर के अपने आप रिलीज होने के बाद अब हम लोग देखते हैं इसका क्या हालत है। आलू को चेक करते हैं। आलू जो है हमारा कट जा रहा है, मतलब अच्छी तरीके से पक चुका है, लेकिन हम लोगों को इसे मैशी नहीं करना है। अब ये जो मसाले हमने तैयार करके रखे हैं, वहाँ से सब्जी मतलब कि जो patta gobhi है वो हम लोग यहाँ पे निकाल करके डाल देंगे। ध्यान रहे पानी नहीं डाले उसका, क्योंकि पानी जो है काफ़ी ऑफेंसिव स्मेल भी रहता है, तो वो देना ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो पानी को मैंने फेंक दिया है, सिर्फ सब्जियों को निकाल के ही यहाँ पे डाला है। इसे कुछ देर तक हम लोग मिक्स करेंगे मसालों के साथ। अब हम लोग थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, जिससे कि इसका जो पानी रिलीज़ होगा उसी में हम लोग मसाले और सब्जियों को भूनेंगे, एक्स्ट्रा अभी पानी नहीं डालेंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे मैं डाल रही हूँ, ये पाव भाजी मसाला है, वन टीस्पून ज़रूर डालें, इससे बिल्कुल अच्छा टेस्ट आएगा और सब्जी में एकदम अलग सा टेस्ट हो जाएगा। रेगुलर एक जैसा सब्जी कोई भी पसंद नहीं करता है और नॉर्मल जो आप टमाटर की सब्जी बनाते हैं उससे कहीं ज़्यादा ये सब्जी पसंद आएगी लोगों को। कम तेल मसाले में बहुत ही यमी बनती है, इसे किसी भी चीज़ के साथ आप सर्व कर सकते हैं। सभी सब्जियों और मसालों को भूनने के बाद मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है आधा कटोरी, क्योंकि हम लोग इसे करी बना रहे हैं तो अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। पानी मुझे थोड़ा कम लग रहा है, सो आधा कटोरी मैंने फिर से डाल दिया है। डाल करके इसे पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। पाँच मिनट जो है हो चुके हैं, सारे चीज़ जो एक दूसरे में लिपट चुके हैं। अब हम लोग इसे सर्व करते हैं। देखिए दोस्तों कितना मतलब यमी लग रहा है सब्जी। इसे पूरी पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें। तो रेसिपी अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, stay safe, stay healthy, bye bye.